नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम आगे बात करेंगे जदयू को लेकर। जदयू कल यानी कि रविवार 10 जनवरी को राज्य कार्यकारिणी की बैठक शुरू होगी। इस बैठक में जदयू में कई बड़े बदलाव होने की बात कही जा रही है। इसके संकेत उस समय से मिलने शुरू हो गए थे जब जदयू ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक की थी। उस बैठक में एक सबसे बड़ा बदलाव हुआ था कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में राष्ट्रीय अध्यक्ष का नाम बदल गया। आपको बता दें कि बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष से अपना पद छोड़ दिया और उसके बाद उन्होंने कहा था कि यह पद में छोड़ने का सबसे बड़ा कारण यही है कि या तो मैं बिहार का मुख्यमंत्री रहूं या फिर मैं अपना संगठन चलाऊं। इस हिसाब से उन्होंने अपना राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ दिया और उसके बाद बिहार में जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हो गए आरसीपी सिंह। आरसीपी सिंह जब जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हुए, इस समय जदयू और बीजेपी को लेकर तलखियां बढ़ी हुई थी। इससे पहले एक मामला अरुणाचल प्रदेश का था जिसमें बीजेपी में जदयू के सात में से छह विधायक शामिल हो गए थे, जिसके बाद से बिहार में सियासत बहुत तेजी से बढ़ गई थी। आखिर हम 10 जनवरी को राज्य कार्यकारिणी जदयू की बैठक होने वाली है। इस बैठक को लेकर हम आगे विस्तार से बात करेंगे कि आखिर इस बैठक में क्यों होने वाली है और किस तरह के निर्णय लिए जाएंगे, इसमें किस तरह के बदलाव किए जाने की बात कही जा रही है। इन सब चीजों को जाने उससे पहले थोड़े से हम पीछे चलेंगे और जानेंगे 2020 बिहार विधानसभा चुनाव को। बिहार विधानसभा चुनाव के समय ही जदयू को लगने लगा था कि हमारी जो टीम है, जिस टीम के साथ जदयू आगे बढ़ना चाह रही है, ये उतनी अच्छी नहीं है जिसके सहारे ये लंबे समय तक बिहार की राजनीति में काबिज रह सकते हैं। इसको लेकर जदयू को यह भी लग रहा है कि हम जिस पीढ़ी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, हमारे पास जो फौज है वो फौज कितनी मजबूत है, इसका नतीजा हमने बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद देखा। जदयू को मात्र 43 सीटें जीती। इसके बाद से तो जदयू को साफ लगने लगा कि अब जो है हमें अपने संगठन में बहुत बड़े बदलाव की जरूरत है। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान ही नीतीश कुमार ने यह भी कहा था कि हम जो है आगे चुनाव नहीं लड़ेंगे, इस तरह की बात कही। उसके बाद से लोगों का समर्थन मिला और लोग भावात्मक होकर नीतीश कुमार को वोट भी दिए। जिस चरण के चुनाव में उन्होंने ये बात कही थी, उस चरण के चुनाव में नीतीश कुमार को जबरदस्त सीटें मिली। उससे पहले उनकी सीटें अगर देखें उस पहले चुनाव में तो इस तरह की सीटें नहीं मिली थी। अब हम बात करते हैं 10 जनवरी को राज्य कार्यकारिणी की होने वाली बैठक को लेकर। ये अब तक हमने समझा कि इस कार्यकारिणी की बैठक का क्या प्रभाव होगा। आप बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान जो स्थितियां निकल के आई उसका नतीजा अब हमें 10 जनवरी को होने वाले राज्य कार्यकारिणी की बैठक में होगी। आपको बता दें, ये साफ ये तय भी है कि बिहार में प्रदेश अध्यक्ष तक के बदल दिए जाएंगे। आपको बता दें कि जिला अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष और उसके जो और निकाय हैं, उसके और संगठन में जो अंदर के लोग हैं, उन सब में बदलाव की बात कही जा रही है। वशिष्ठ नारायण सिंह जो कि जदयू के वर्तमान में प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने तो साफ तौर पे कहा है कि जिन्होंने चुनाव के दौरान अच्छा काम किया है उन्हें संगठन इनाम के रूप में उनका प्रमोशन करेगा या फिर उन्हें अच्छे पद मिलेंगे। इसके साथ उन्होंने यह भी कहा है कि जिन्होंने संगठन के लिए अच्छा नहीं किया है, जिन्होंने संगठन के खिलाफ जाकर बात कही है या फिर काम किया है, उन्हें संगठन छोड़ेगा नहीं। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि 10 जनवरी को कई बड़े अहम निर्णय लिए जा सकते हैं। इस इन निर्णयों में यह भी बात कही गई है कि प्रदेश अध्यक्ष भी बदले जा सकते हैं। तो ऐसे में बिहार जदयू यानी कि जदयू को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। इसमें कहा जा रहा है कि अब जदयू युवाओं की फौज की तरह तैयार होगी और आगे के किस तरह से रणनीति बनाती है बिहार के चुनाव में, इन सारे मुद्दों पे बात करेगी। आपको बता दें कि 10 जनवरी को होने वाले राज्य कार्यकारिणी की बैठक में प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह, राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इसमें शामिल होंगे और इसी बैठक के दौरान यह भी तय होगा कि आगे किस तरह से पार्टी काम करेगी और किन गतिविधियों पे आगे चलेगी। बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसी ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।